Hello everyone, welcome back to Uma sweet home vlog. तो कैसे हैं आप लोग? सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और ठंड में अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो जी हमारी तरफ तो आजकल मौसम थोड़ा सा अच्छा सा हो गया है और दिन के टाइम पे धूप भी थोड़ा आ ही रही है आजकल तो। और बाकी जो है आज जो व्लॉग को मैं स्टार्ट कर रही हूँ वो कर रही हूँ शाम से। तो एक बार शाम के टाइम पे भी मतलब हम लोगों की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि शाम के टाइम पे भी थोड़ा सा जो दिन भर का काम होता है तो उसके बाद फिर शाम को चाय बनाओ या कुछ भी नाश्ता बनाना है तो उसके बाद फिर से एक बार किचन क्लीन करनी होती है। तो मुझे तो खैर आदत है, अगर मैं कुछ भी खाना या कोई चीज़ बनाती हूँ तो पहले एक बार किचन को क्लीन कर लेती हूँ। तो जी आज जो एक अच्छी सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वैसे तो नॉर्मल सी ही रेसिपी है लौकी के कोफ्ते, लेकिन ये होता है कि अगर सब्जी को थोड़ा बहुत चेंजेस करके बनाए जाए तो उनका जो टेस्ट है वो दुगना बढ़ जाता है और खाने में और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ लौकी के कोफ्ते की रेसिपी और बहुत ज़्यादा टेस्टी लौकी के कोफ्ते आज मैं मतलब बनाने वाली हूँ। और आप भी देखिएगा, अगर आपको रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर नए आते हैं तो।
Hello everyone, welcome to my sweet home vlog. तो कैसे हैं आप लोग? सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ, आप देख ही रहे होंगे। <laughs> तो अभी आज जो व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है वो हो रही है छः बजे से। तो अभी छः बजे नहीं है, पाँच मिनट हैं अभी छः बजने में। और हाँ, जो शाम का काम है इस समय दिया बत्ती करने का, तो वो तो खैर बच्चे ही करते हैं और मैं हाथ जोड़ लेती हूँ। और बाकी आज डिनर में बनाने वाली हूँ लौकी के कोफ्ते, तो बहुत अच्छे टेस्टी से लौकी के <laughs> कोफ्ते आज बनने वाले हैं। तो वैसे तो सबकी जो तरीका होता है बनाने का एक जैसा ही होता है लगभग, लेकिन थोड़ा बहुत घुमा फिरा करके उसको थोड़ा चेंज करा जाता है। तो आज बनने वाले हैं टेस्टी से लौकी के कोफ्ते और व्लॉग में बने रहिए।
तो यहाँ मैंने ले लिया लौकी और लौकी जो है उसके सारे छिक्कल मैंने निकाल दिए हैं और निकालने के बाद लौकी को मैंने धो लिया था। और उसके बाद जो ग्रेटर है ये लिया मैंने, तो यहाँ पे जो इसके बड़े वाले होल्स होते हैं उसी में मैंने लौकी को ग्रेट किया है, जिससे कि लच्छेदार लौकी जो है वो निकले और जो कोफ्ते जो हैं वो और भी ज़्यादा मतलब लच्छेदार बने हमारे। और उसके बाद फिर यहाँ पे हाँ, इस समय ठंड भी बहुत हो रही है तो बिना स्वेटर के या हुडी के रहा नहीं जा रहा है, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हुडी डाल ली थी। और उसके बाद यहाँ पे मैं ले लूँगी प्याज, चार से पाँच दाने मैंने प्याज के ले लिए थे और उनको छील लूँगी मैं। छीलने के बाद फिर इन्हें मोटा मोटा सा कट कर लूँगी, क्योंकि फिर इनका फ़ाइन सा पेस्ट बनाना है हमने प्याज का, और इसलिए इसको बस मोटा मोटा ही काट लूँगी मैं प्याज को। और उसके बाद ले लेंगे हम मसाले। तो मसाले में मैंने जो है सारे खड़े मसालों का ही मतलब यूज किया है। खड़े मसाले मतलब जैसे साबुत धनिया और लहसुन, अदरक और एक मोटी वाली इलायची ली है। और ये है मसाले, अदरक, मोटी इलायची, धनिया, मिर्च, लहसुन और बाकी मैंने थोड़ा हल्दी ली है इसमें, थोड़ा सा सब्जी मसाला लिया है।
तो अगर आप इस तरीके से इसमें मसाले डालेंगे तो कोफ्तों का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और अगर आप वैसे पिसे हुए मसाले डालेंगे तो उनसे मतलब ज़्यादा बेहतर ये वाले मसालों का रिज़ल्ट आता है। तो उसके बाद जो यहाँ पे lauki है उसमें मैंने नमक लगा दिया है। नमक लगा करके इसको मैं रख दूँगी साइड पे और जिससे कि जो इसका पानी है वो सारा निकल जाए lauki का। और उसके बाद इस तरीके से मैं इसको रख दूँगी जिससे कि जो इसका पानी है वो सारा निकल जाए और जो इधर मसाले हैं उनको पीस करके फ़ाइन सा पेस्ट बनाना है मसालों का हमने। ये बिल्कुल देसी वाली स्टाइल हो गई है। अगर इन्हें सिलपट्टे में पीसा जाएगा तो और ज़्यादा टेस्टी मसाले होते हैं, लेकिन अभी सिलपट्टा इस समय तो मिक्सी का ही यूज आजकल सब लोग करते हैं। तो फिर मैंने भी मतलब पहले तो ये होता था अगर हम बनाते थे तो सिलपट्टे का यूज करते थे। और अब जो है सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है हमारा बेसन। तो बेसन हमें किस तरीके से इसमें डालना चाहिए, तो वैसे नॉर्मली लोग इसी तरीके से डालते हैं, जैसे lauki ग्रेट करी और उसके बाद ऊपर से उसमें बेसन डाल दिया, लेकिन ऐसे नहीं डालना है। अगर आप बेसन को थोड़ा सा भूनेंगे, भूनने के बाद बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है कि बिल्कुल हमें इसे लाल बना देना है, ऐसा नहीं। तो हल्का सा मतलब आप बेसन को भून लेंगे, तो भूनने के बाद अगर आप इसके kofte बनाएंगे तो आपके जो kofte हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी होंगे। और उसके बाद इधर जो lauki है इसको, इसका सारा पानी हमने निकाल देना है और निकालने के बाद इसमें बिल्कुल भी हमने पानी नहीं मिलाना है कोफ्तों में, नहीं तो फिर kofte जो है ना इनके शेप आ पाएगी और ये बिल्कुल पकौड़े वाले स्टाइल के kofte बन जाएंगे। तो इसमें उसके बाद फिर इसमें मैंने हींग डाल दिया है, अजवाइन डाल दिया है और आप चाहे तो जो इसका पानी है उससे आटा भी गूँथ सकते हैं। और उसके बाद इसमें जो बेसिक से मसाले हैं जैसे हल्दी है, मिर्च है, नमक है और गरम मसाला है, वो डालने के बाद आप इसको मिक्स कर सकते हैं अच्छे से। और मिक्स करने के बाद जो है फिर हम इनके बनाएंगे kofte। और एक जो सबसे ज़्यादा मेन चीज़ है इसमें वो है देसी घी। तो अगर आप अपने कोफ्तों में घी मिलाएंगे देसी घी, तो उससे आपके कोफ्तों का टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा अच्छा होगा और आपके जो kofte हैं अंदर से बहुत ज़्यादा से सॉफ्ट बनेंगे। बाकी आपको और कुछ भी इसमें मिलाने की ज़रूरत नहीं है, तो आप घी ज़रूर मिलाइएगा इसमें। और उसके बाद यहाँ पे हम तेल ले लेंगे और फिर हम जो kofte हैं उन्हें तलेंगे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम में ही हम अपने kofte तलेंगे और बहुत ज़्यादा लो फ्लेम इसकी नहीं करनी है, नहीं तो फिर इसमें तेल भी भर सकता है। और इसलिए हम एक एक करके इनको इस तरीके से तेल में डाल देंगे और फिर अपने kofte जो है उन्हें फ्राई कर लेंगे। और ऐसा नहीं है कि हमें इसे लो फ्लेम में फ्राई करना है, क्योंकि हमारी जो lauki है वो नमक से गल गली हुई रहती है और बाकी जो बेसन है वो हल्का सा भुना हुआ रहता है, तो बिल्कुल भी कच्चा वाला टेस्ट इसमें नहीं आता है कोफ्तों में। गोल्डन ब्राउन हमारे kofte हो चुके हैं और मैंने निकाल दिए हैं। उसके बाद फिर से मैं एक बार और डाल लूँगी इनको और बाकी फिर हम अपनी ग्रेवी तैयार करेंगे कोफ्तों की। तो kofte सारे फ्राई हो चुके हैं और उसके बाद जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो मैंने निकाल दिया है। और उसके बाद तेल में मैं डाल दूँगी जीरा और जीरा डालने के बाद दो मैंने इसमें तेज़पत्ता डाले हैं और उसके बाद जो प्याज हमने पीसा था वो डाल दिया है। तो प्याज को आप इसी तरीके से पीस के डालिएगा, इसमें अच्छा होता है पीस के जो प्याज की ग्रेवी हम बनाते हैं मतलब। और अगर काट के डालेंगे तो फिर उससे ग्रेवी उतनी ज़्यादा मतलब गाढ़ी नहीं हो पाती है। और उसके बाद फिर इस तरीके से इसको हम भून लेंगे और भूनने के बाद फिर।
जो मसाले पीस के रखे थे वो इसमें मैं डाल दूँगी और उसके बाद फिर से इनको भून लेंगे हम मसालों को थोड़ी देर तक। तो ये वाले मसाले भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि इसमें प्याज भी कच्चा ही रहता है और बॉयल भी नहीं रहता है, भुना हुआ नहीं रहता, तो इसलिए थोड़ा टाइम लगता है। और थोड़ा सा इसमें कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च डालूँगी। तो बहुत ज़्यादा मैंने इसमें मिर्च का यूज़ नहीं किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पाइसी हम लोग खाते नहीं हैं। और उसके बाद फिर इसमें मैंने जो टमाटर की प्यूरी मैंने बनाई थी पीस के वो डाल दी है और नमक डाल दिया है इसमें टमाटर डालने के बाद, जिससे कि जो मसाले हैं, जो टमाटर हैं उसमें अच्छे से, वैसे तो टमाटर पिसे हुए ही हैं लेकिन नमक डालने से, टमाटर के बाद नमक डालने से मसालों का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाता है। और उसके बाद इसमें पानी डाल दिया है, बॉयल वाला पानी मैंने इसमें डाला है। और पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कि आपको कितना, किस तरीके से इसकी ग्रेवी खानी है। तो मैं इसे चावल के साथ बना रही हूँ तो थोड़ा सा मैंने जो इसकी ग्रेवी है वो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी बढ़ा दिया है क्योंकि मैं इसे चावल के साथ बना रही हूँ तो इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा डाला है। और उसके बाद मैंने इसमें कोफ्ते डाल दिए थे। थोड़ी देर पकाने के बाद फिर इसमें मैं ऊपर से डाल दूँगी कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी से काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ जाती है इसमें। और उसके बाद ये हमारे टेस्टी से कोफ्ते बन के तैयार हो चुके हैं। और इधर मैंने चावल चढ़ाने के लिए रख दिए थे, तो जब तक चावल बनेंगे तब तक जो किचन हमारी फैली हुई है उसे मैं साफ़ कर लूँगी। तो खाना बन चुका है और ये है खाने की थाली मैंने लगा दी है। तो कोफ्ते हैं और इसमें मैंने चावल बनाए हैं और साथ ही बैंगन की सब्ज़ी है और बैंगन की सब्ज़ी है और रोटी है। तो ये है आज का हमारा डिनर। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर से बताना मुझे कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और उसके बाद जो है एक कोफ्ता मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। तो इस तरीके से ये मैंने तोड़ के दिखाया है और अंदर जो है बिल्कुल भी इसमें बिल्कुल जो लच्छेदार lauki हमने कस करी थी बिल्कुल वही उसी के लच्छे दिख रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। और उसके बाद डिनर हो गया था। तो ये कमरे की हालत बच्चों ने कुछ इस तरीके से बनाई थी और कॉपी किताबें सब इधर से उधर। तो पहले मैं कमरा जो है वो सही कर लूँगी और उसके बाद जो बच्चों की इधर कॉपी किताबें फैली है उन्हें भी रख दूँगी, क्योंकि बच्चों को तो इतना ज़्यादा होता ही नहीं है कि पढ़ा है अगर तो उसके बाद फिर उन्हें कहाँ रखना है, क्योंकि बच्चे भी कभी तो रख देते हैं और कभी ये होता है कि बच्चों को आ, मतलब ये होता है कि भूल जाते हैं, रखना नहीं है, जहाँ छोड़ना पड़ा है वहीं पे छोड़ देना है, बस हो गया, ये काम हमारा ही होता है। और उसके बाद इधर मैं नेक्स्ट डे की तैयारी भी कर रही हूँ, तो साथ ही मैं जो आलू है उन्हें कट करके रख दूँगी और पानी में भिगा दूँगी इसको, जिससे कि मतलब जो आलू है वो लाल या काले ना पड़ें। और सबसे जो मेन ज़रूरी चीज़ है वो है बादाम भिगाना, जिन्हें जिसे मैं भूल जाती हूँ। तो जब इसीलिए मैंने ये डिब्बा जो है अपने सामने पे रखा है कि डिब्बा सामने रहता है तो फिर मुझे याद रहती है कि मुझे भिगाने हैं ये। और उसके बाद फिर मैंने इधर दूध भी गर्म कर दिया था, तो बच्चों के लिए दूध भी गर्म कर दिया है। और कभी-कभी बच्चे शाम को पी लेते हैं, जब शाम को नहीं पीते हैं तो रात को ही दे देती हूँ मैं उनको। और इधर बच्चे जो है अपना दूध भी लेके जाएंगे। और बाकी जो तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको पसंद आएगा। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर से बताना आपको वीडियो कैसा लगा। तो मैं मिलूंगी आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।